दोस्तों back to back non Hindi का ऑब्जेक्टिव क्लास की प्रक्रिया शुरू है। आप लोग हमारे साथ बने रहे और देखते रहे ऑब्जेक्टिव क्लास की जो भी VVI question है, आपको 300 नंबर का प्रैक्टिस करवाया जाएगा। आपको 300 नंबर का प्रैक्टिस करवाया जाएगा, जिसमें से 100 नंबर का यानी कि 100 क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा दिया गया है। इससे पहले और जब video part 1 और video part 2 आप नहीं देखे हैं तो उसका दोनों का वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में से। तो इस वीडियो में हमको आपको बताएंगे क्वेश्चन नंबर 101 से लेकर के आपको बताया जाएगा 150 तक, यानी कि 50 ऑब्जेक्टिव के बारे में जो मोस्ट VVI है, जो आपको व्याकरण से संबंधित है अधिकतर क्वेश्चन इसमें, इस वीडियो में। तो आप हमारे साथ बने रहिए। पहला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं। मैं dineshkartik आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है कहता है छठी का दूध याद आना का अर्थ है, मुहावरा है छठी का दूध याद आना, मुहावरा का अर्थ जो है जाएगा आपका, इसका हो जाएगा अत्यंत कठिन होना। या ऑप्शन नंबर देख रहे हैं ख में, इसका नंबर ऑप्शन नंबर ख आंसर हो जाएगा। इसके बाद इक्यावन नंबर में सॉरी एक सौ दो नंबर में कहता है, एक सौ दो नंबर में कहता है हाथ कंगना को आरसी का क्या अर्थ है। हाथ कंगना को आरसी का क्या अर्थ है, तो इसका ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा आंसर। ऑप्शन नंबर घ में का है प्रत्यक्ष के प्रमाण की क्या आवश्यकता है, यानी कि कोई भी चीज़ दिखाने के प्रमाण की क्या आवश्यकता है, जो है ये है उसको दिखाने की क्या आवश्यकता है। तो ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा इसका आंसर 102 का। इसके बाद 103 में कहता है जिस ढूंढा तीन पाई, यानी कि जिन ढूंढा तीन पहिया, इसका अर्थ है जिन ढूंढा तीन पहिया का अर्थ क्या है, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क जो दिया हुआ है कठिन परिश्रम से लक्ष्य मिलता है। जिन ढूंढा तीन पहिया का अर्थ हो जाएगा कठिन परिश्रम से लक्ष्य मिलता है। इसके बाद 104 में, 104 में कहता है हाथ खींचना मुहावरे का अर्थ होता है। हाथ खींचना मुहावरे का अर्थ जो होता है वो होता है अलग होना। अलग होना ऑप्शन नंबर घ में दिया गया है यहाँ पे, अलग होना, अलग करना नहीं, अलग होना। इसके लिए इसके बाद है 105 नंबर में है दांत काटी रोटी होना। दांत काटी रोटी होना का मतलब होता है मित्रता होना। इसके बाद 106 नंबर क्वेश्चन में कहता है पीठ दिखाना, यानी कि हार कर भाग जाना, ऑप्शन नंबर ख में। इसके बाद है आंखों का तारा होना, यहाँ पे दिया हुआ है 107 नंबर क्वेश्चन में देख सकते हैं आंखों का तारा होना मुहावरा का अर्थ होता है तो अत्यंत प्रिय होना, अत्यंत प्रिय होना, जो ऑप्शन नंबर आपको क में दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर क आंसर हो जाएगा। इसके बाद 108 नंबर क्वेश्चन में कहता है दांत काटी रोटी होना, दांत काटी रोटी होना तो बहुत मित्रता होना यहाँ पे, या मित्रता होना, बहुत मित्रता होना या मित्रता होना, 108 नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा यहाँ पे बहुत मित्रता होना, तो ऑप्शन नंबर ख। इसके बाद 109 नंबर क्वेश्चन में कहता है गाल बजाना, गाल बजाना मुहावरा का अर्थ होता है, आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन में कहता है गाल बजाना यानी कि व्यंग में हाँकना, हाँकना जो ऑप्शन नंबर सॉरी यानी कि व्यर्थ में हाँकना, यानी कि ऑप्शन नंबर ख में आंसर हो जाएगा, व्यर्थ में हाँकना गाल बजाना का। उसके बाद है अगला क्वेश्चन है गले मढ़ना, गले मढ़ना एक सौ दस नंबर क्वेश्चन है, गले मढ़ना, गले मढ़ना का हो जाएगा आरोप लगाना, ऑप्शन नंबर ग में है गले मढ़ना का आरोप लगाना। इसके बाद है हाथ मलना, एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन में हाथ मलना, हाथ मलना का होता है पछताना। एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन में कहता है कान देना, कान देना का मतलब होता है ध्यान देना, जो ऑप्शन नंबर ग में दिया गया है, ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। एक सौ तेरह में है वन में चरना, एक सौ तेरह नंबर क्वेश्चन में कहता है वन में चरने वाला, तो वन में जो चढ़ता है उसको क्या बोलते हैं, जीव बोलते हैं, जानवर बोलते हैं, वनचर बोलते हैं या वनानी बोलते हैं। तो जो वन में चढ़ता है उसको बोला जाता है, वन में चढ़ने वाले व्यक्ति जो होता है उसको बोला जाता है वनचर, यानी कि ऑप्शन नंबर ग। यहाँ पे एक से अनेक शब्दों के लिए एक शब्दों यानी कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से क्वेश्चन ही पूछा जा रहा है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन एक सौ चौदह नंबर में कहता है स्वीकार करने योग्य, तो स्वीकार करने योग्य स्वीकार्य, इसका आंसर हो जाएगा स्वीकार्य, स्वीकार करने योग्य तो स्वीकार्य, ऑप्शन नंबर घ आंसर। इसके बाद एक सौ नंबर में पंद्रह में कहता है जिस, यहाँ पे एक सौ पंद्रह नंबर में जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो, तो जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो तो स्त्री मर जाता है तो वो कह, कहलाता है विधुर कहलाता है, ऑप्शन नंबर ग में दिया गया है विधुर, जो ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद कहता है एक सौ सोलह नंबर में जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं, तो जानने की इच्छा वाले रखने वाले को कहते हैं जिज्ञासु, जिज्ञासु ऑप्शन नंबर क में आंसर हो जाएगा एक सौ सोलह के। एक सौ सत्रह नंबर में कहता है, एक सौ सत्रह नंबर में जो मापने में समर्थ हो, जो मापने में समर्थ हो उसको क्या बोलते हैं, तो जो मापने में समर्थ हो उसको मापदंड बोलते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ग आंसर हो जाएगा। इसके बाद है अगला क्वेश्चन एक सौ अठारह नंबर में शिव का उपासक कहलाता है, शिव का उपासक क्या कहलाता है, तो शिव का उपासक जो है शैव कहलाता है, शैव कहलाता है। इसके बाद एक सौ उन्नीस नंबर में क्वेश्चन कहता है जो व्याकरण जानता हो इनके लिए एक शब्द क्या होगा, तो जो व्याकरण जानता है उनके लिए एक शब्द है व्याकरण, व्याकरण यहाँ पे ऑप्शन नंबर ख में दिया गया है। इसके बाद है ऑप्शन नंबर यहाँ पे 120 क्वेश्चन नंबर 120 में कहता है जो ईश्वर में विश्वास रखता है, जो ईश्वर में विश्वास रखता है इसके लिए एक शब्द है, तो जो ईश्वर में विश्वास रखता है उसको आस्तिक बोला जाता है, जी ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा आस्तिक। इसके बाद जिसका कोई नाथ ना हो, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, अगला क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ यहाँ पे क्वेश्चनों की नंबर की संख्या थोड़ी सी हेर फेर हो गई है, इसके लिए कोई बात नहीं है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस में कहता है जिनका कोई नाथ ना हो, जिनका कोई नाथ ना हो, तो यानी कि जिसका कोई नहीं होता है वो अनाथ होता है, यानी कि इसका अनाथ आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ग आंसर हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे होना चाहिए एक सौ तेईस, लेकिन बाईस होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर बारह दिया गया है, इसके लिए आपको कोई नहीं। एक सौ बाईस नंबर क्वेश्चन है, इसमें कहता है जिसका आचरण अच्छा है के लिए एक शब्द है, जिसका आचरण अच्छा होता है उसको क्या बोला जाता है, तो उसको जो है सदाचारी बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ख में आंसर दिया गया है। इसके बाद 123 नंबर क्वेश्चन है, 123 नंबर क्वेश्चन में कहता है जिसके पास धन न हो, जिसके पास धन न हो उसको क्या बोलेंगे, तो जिसके पास धन न होता है उसको निर्धन बोला जाता है। जी हाँ, ऑप्शन नंबर क आंसर हो जाएगा 123 के। इसके बाद 124 नंबर क्वेश्चन नेक्स्ट है, यहाँ पे है 124 नंबर में कहता है जो कहा न जाए सके, जो कहा न जा सके उसको क्या कहते हैं, तो यहाँ पे दिया गया है ऑप्शन नंबर क में अकहनीय, ऑप्शन नंबर ख में न कहनीय, ऑप्शन अकथनीय। तो यहाँ पे ये दोनों नहीं होगा, फर्स्ट और सेकेंड नहीं होगा, एक ग नंबर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ग अकथनीय, यानी कि जो कहा ना जा सकते उसको अकथनीय बोला जाता है। अगला क्वेश्चन 125 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, कहता है सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं, ऑप्शन नंबर घ में आंसर हो जाएगा इसका। इसके बाद है दिया गया है 126 नंबर क्वेश्चन में वाक्य कितने के कितने भेद है होते हैं, वाक्य के कितने भेद होते हैं, तो वाक्य के जो है आपको तीन भेद होते हैं, जो ऑप्शन नंबर ग में दिया गया है, वाक्य के तीन भेद होते हैं। इसके बाद है एक सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में कहता है क्रिया के कितने भेद होते हैं, क्रिया के कितने भेद होते हैं, ये सब भी व्याकरण से क्वेश्चन है। क्रिया के दो भेद होते हैं, क्रिया के दो भेद, यानी कि ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद है एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में वचन के कितने भेद होते हैं, एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में कहता है वचन के कितने भेद होते हैं, तो वचन के जो है दो भेद होते हैं, यहाँ पे दिया गया है वचन के दो भेद होते हैं, यानी कि एक वचन और बहुवचन हिंदी में होता है। इसके बाद है कारक के कितने भेद होते हैं, कारक के कितने भेद होते हैं, तो कारक के कितने भेद होते हैं जो आप लोग जानते हैं वो आठ है, ऑप्शन नंबर घ। ये बहुत ही आसान क्वेश्चन सब है। इसके बाद है विशेषण के कितने भेद होते हैं, एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन में कहता है विशेषण के कितने भेद होते हैं, भेद होते हैं या है, तो ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर ग चार आंसर होता है, विशेषण के चार भेद होते हैं।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 131 131 में कहता है काल के कितने भेद होते हैं? तो काल के तीन भेद है, ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा आंसर, काल के कितने भेद होते हैं। इनके बाद है 132 में 132 में कहता है इनमें से द्रव्यवाचक संज्ञा कौन है? दिया गया है सोना, यहाँ पे सोना, चांदी, गंगा, यमुना, सभा, बुढ़ापा। तो द्रव्यवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा क्या होता है, जो आपको क्वेश्चन नंबर 132 में पूछा गया है। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सोना और चांदी, जो ऑप्शन नंबर क में दिया गया है, सोना और चांदी द्रव्यवाचक संज्ञा हो जाएगा इसमें से। इसके बाद कहता है इनमें से कौन समूहवाचक संज्ञा है? 133 नंबर क्वेश्चन में कौन से समूहवाचक संज्ञा है? तो समूहवाचक हो जाएगा सभा, सभा जो है समूहवाचक संज्ञा, ऑप्शन नंबर ग में आंसर हो जाएगा। इसके बाद है 134 नंबर में राम कलम से लिखता है में किस कारक की विभक्ति है? यानी कि राम कलम से लिखता है, इसमें में जो है कौन से कारण की विभक्ति है, कारक की विभक्ति है। 134 नंबर क्वेश्चन। तब तो आपको कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान को के लिए अपदान से, इस तरह से आप कारक चीज जानते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा राम कलम से लिखता है, तो इसमें में कौन से कारक की विभक्ति है? तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा 134 का जो आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ग, ग में दिया हुआ है करण से, यानी कि से के बारे में पूछ रहा है कौन सी विभक्ति है, इसलिए करण, यानी कि करण से, कर्ता ने कर्म को करण से, तो तीन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग करण। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में कहता है चतुर्थ शब्द है, इसमें चतुर्थ शब्द कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ग में दिया गया है तत्सम, तत्सम जो है चतुर्थ शब्द है, ये हो जाएगा। इसके बाद है 136 नंबर क्वेश्चन में कहता है खिड़की शब्द है, खिड़की शब्द कैसा शब्द है? वो देशज है, तद्भव है, देशज है या तत्सम है? तो ये जो है खिड़की जो है देशज शब्द है, यानी कि ऑप्शन नंबर क हो जाएगा देशज। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन जो है एक सौ सैंतीस नंबर में कहता है कनक, कनक का अर्थ क्या होता है? और कनक का अर्थ जो है सोना, सोना, सोना को कनक बोला जाता है, ऑप्शन नंबर ख आंसर हो जाएगा इसका। इसके बाद है एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन में कहता है अंत का अर्थ होता है, अंत का अर्थ क्या होता है? तो अंत का अर्थ जो है स्पष्ट रूप से होता है अंत, यानी कि शेष जो है ऑप्शन नंबर ख में दिया गया है, शेष हो जाएगा। इसका बाद एक सौ उनचालीस नंबर में कहता है अत्यंत का अर्थ है, अत्यंत, अत्यंत का मतलब होता है एक सौ उनचालीस नंबर में इसका भी हो जाएगा शेष, अत्यंत का, सॉरी अत्यंत नहीं है, अत्य है, अत्य।
एक सौ उनचालीस नंबर में कहता है अंत्य, अंत्य का अर्थ होता है, उसी को घुमा करके पूछा गया है, तो इसका भी आंसर हो जाएगा शेष, ऑप्शन नंबर क। इसके बाद 140 नंबर क्वेश्चन में कहता है अम्बा का अर्थ है, अम्बा का अर्थ है, तो अम्बा का मतलब होता है यहाँ पे पिता, पिता जो हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन नंबर अम्बा का अर्थ होता है पिता, ऑप्शन नंबर क। इसके बाद है अगला क्वेश्चन जो है एक सौ इकतालीस, इकतालीस नंबर है, इकतालीस नंबर में एक सौ इकतालीस नंबर में कहता है अम्ब का अर्थ है, वहाँ अम्ब, अम्ब पूछ रहा है, यहाँ अम्ब है, अम्ब, अम्ब का अर्थ है, अम्ब का अर्थ जो होता है एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन में कह रहा है अम्ब का अर्थ है, तो अम्ब का अर्थ जो हो जाता है आपको ऑप्शन नंबर ग कौन होता है, अम्ब, अम्ब, अम्ब ब बोलेगा लास्ट में तो पिता और भ है तो यहाँ पे कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ग में आंसर। इसके बाद अनु, अनु का अर्थ होता है 142 नंबर में पूछ रहा है अनु का अर्थ है, 142 नंबर अनु का अर्थ भी होता है यहाँ पे कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर घ। इसके बाद एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन में कहता है अंश का अर्थ है, अंश का अर्थ है, एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन में कहता है अंश का अर्थ है, तो अंश यहाँ पे दंती से दिया हुआ है, वहाँ पे तालाब सा था, तो यहाँ पे इसका अर्थ जो होएगा आपको अंश का मतलब होता है कंधा, यानी कि हेर फेर, तो अंश, अंश का अर्थ होता है कंधा, वहाँ पे अंश था तालाब सा या था, यहाँ दंती सा आता है, दंती सा है इसके लिए कंधा हो जाएगा इसका अंश ऑप्शन नंबर क। इसके बाद 150 नंबर क्वेश्चन में कहता है अपेक्षा का अर्थ है, अपेक्षा का अर्थ जो होता है वो है इच्छा, अपेक्षा का मतलब होता है इच्छा। तो इस तरह से हमने आपको अभी तक डेढ़ सौ क्वेश्चन का तीन गो वीडियो हमने आपको प्रोवाइड करा दिया है, जो एक से पचास तक, उसके बाद पहला वीडियो आपको एक से पचास तक जो video part वन है, उसके बाद इक्यावन से सौ तक जो video part 2 है, और इसके बाद आ, ये कुछ वीडियो था जो video part 3 था, जो आपको एक, एक सौ एक से लेकर के आपको एक सौ एक पचास तक का क्वेश्चन यानी कि डेढ़ सौ तक क्वेश्चन तैयारी करा दिया गया है। तो आप लोग और जब video part 1 और video part 2 नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको प्रैक्टिस कर लेंगे। और इसके बाद आपको अगले क्वेश्चन अगला वीडियो में मिलेगा एक सौ इक्यावन नंबर से लेकर के आपको प्रोवाइड कराया जाएगा दो सौ तक के क्वेश्चन का, यानी कि video part 4 होगा वो। तो आपसे मिलते हैं video part 4 में। और video part 4 अर्ज देखने के लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। और अभी तक ले इतना ही। जय हिंद, जय भारत।